मैं एक तो संदीप जी, मेरे पास एक फहरिस्त है बड़ी पदयात्राओं की। जफर भाई बैठे हैं यहाँ पे। सबसे पहली पदयात्रा प्रॉफिट की है, मक्का से मदीना की, वो कामयाब होती है। दूसरी शंकराचार्य की है हिंदू धर्म के रिवाइवल के लिए, वो कामयाब होती है। उसके प्रत्यक्षदर्शी जो है कीर्ति आज़ाद जी बता देंगे, इनकी रुचि रहती है। तीसरी माओ से तुंग की है, लॉन्ग मार्च, वो कामयाब होता है। गांधी जी का दांडी मार्च है, हम का, कार्यकर्ता हैं गांधीवादी विचारों के, वो कामयाब होता है। चंद्रशेखर जी की पार्टी मरी पड़ी है, जब वो पदयात्रा करते हैं तो पंद्रह दिन के बाद ही कर्नाटक में रामकृष्ण हेगड़े के बीच के सरकार बन जाती है। वाईएसआर की पार्टी जो आभा मंडल था एनटीआर का, उसको तोड़ करके वहाँ सरकार बन जाती है। आडवाणी जी की यात्रा से मेरी असहमति है, चूँकि पहले दिन से उसमें हिंसा होती है, लेकिन अल्टीमेटली वो भी कामयाब हो जाती है। और हमारे नेता नीतीश कुमार 2005 में न्याय यात्रा करते हैं, वो कामयाब हो जाती है। एक तो मैं कहना चाहता हूं कि जो economics in the politics of यात्रा है, ये विद्वेष से दूर है, ये कंट्रोवर्शियल सवालों से दूर है। और गांधी जी तो ये कहते हैं कि जिसके विरुद्ध अनशन भी कर रहे हो उसके लिए भी कोई खराब राय अपने लिए नहीं है। मुझे प्रसन्नता है कि राहुल जी कल अटल बिहारी वाजपेयी की समाधि पर जाएंगे। यही सहिष्णुता राजनीति में हम चाहते हैं। दीनदयाल उपाध्याय हों, अटल बिहारी वाजपेयी हों, लोहिया हों, चरण सिंह हों, कर्पूरी ठाकुर हों, ज्योति बसु हों, गांधी हों, नेहरू हों, इंदिरा हों, हम सबको क्यों नहीं सबका सम्मान करना चाहिए। ये जो संकीर्णता राजनीति में आई है, इससे ऊपर उठे हैं राहुल गांधी। एक तो मैं उसके लिए उनको मुबारकबाद देना चाहता हूं। दूसरा ये कि ये पदयात्रा में एक तो उनको देश को देखने का मौका मिलेगा, जो मेरे मित्र जफर भाई कह रहे थे कि सोने चांदी की चम्मच लेकर के पैदा हुए, तो भारत को उन्होंने उस तरह से नहीं देखा, सही है, जैसे इंदिरा जी ने देखा या जवाहरलाल जी ने सबसे ज़्यादा देखा। तो अगर इतना मेरा सुझाव है मित्र पार्टी होने के नाते, उन सवालों को उठाने की कोई जरूरत नहीं है जिनसे चिड़चिड़ापन राजनीति में पैदा हो जाए। जैसे वीर सावरकर जी की राजनीति को मैं डिसअप्रूव करता हूं, लेकिन ये निरर्थक सवाल है पदयात्रा का। चंद्रशेखर जी की पूरी पदयात्रा में ड्रिंकिंग वाटर बड़ा मुद्दा था, जहां से वो चले थे पहाड़ों में इधर उधर होते हुए, और जब बाद में समाप्त किए तो उन्होंने आंदोलन चलाया था। पहाड़ पे जहां आप हैं, कई बार प्रधानमंत्री भी उसका जिक्र करते हैं कि जवानी पानी पीने भी खत्म हो जाती है। किसानों के सवाल उन्होंने उठाए हैं, उन सवालों पर आपके चैनल पे भी हम और आप निरंतर बहस मुआते करते रहते हैं। तीसरा ये है कि जो आइडियोलॉजिकल कंसोलिडेशन या जो आइडियोलॉजिकल गंभीरता है वो राहुल जी में इसके बाद और बढ़ेगी, ये मैं ऐसा मानता हूं। चूंकि कांग्रेस पार्टी के मेरे मित्र बैठे हैं सुरेंद्र जी, मैं इनको बहुत विनम्रता से कहना चाहता हूं, मैं उस पार्लियामेंट में राहुल जी के, राजीव जी के साथ था। शाहबानो वाले मामले पे जो कंफ्यूजन आपकी पार्टी के नेताओं ने क्रिएट किया, उसकी सजा आज तक भुगत रहे हैं। मंडल को लेकर के, आरक्षण को लेकर के, जातिगत आरक्षण को लेकर के जिस तरह की पैतरेबाजी उस समय के कांग्रेस के नेताओं ने बीजेपी के साथ मिलकर के वीपी की, वीपी सिंह की सरकार गिराई, उत्तर प्रदेश के आप प्रोमिनेंट लीडर हैं, आपको भी उन झटकों को झेलना पड़ रहा है जो उस समय के हैं। लिहाजा मुझे प्रसन्नता है कि राहुल जी इन जो पॉलिटिकल आइडियोलॉजिकल टैबूज हैं।
तो क्या मैं KC Tyagi साहब बीच में टोक रहा हूं आपको, क्योंकि हाँ आइडियोलॉजिकल प्लैंक की एक वैचारिक मंच की जो आप बात कर रहे हैं, क्या राहुल गांधी वो प्रदान करते दिख रहे हैं?
जी
क्योंकि वैचारिक तौर पर एक असमंजस साफ दिखाई देता है कांग्रेस के भीतर ही। 370 पर कोई कुछ बोलता है, कोई कुछ बोलता है, बहुत सारे मुद्दे हैं। मैं एक उदाहरण के तौर पर 370 की बात की, तो इस यात्रा में क्या आपको राहुल गांधी की छवि निखरती दिखी है? कांग्रेस या कांग्रेस का पुनरुत्थान होते दिख रहा है, या वैचारिक मंच के जरिए मुद्दे सेंटर स्टेज पर लाने की एक कोशिश करती दिख रही है कांग्रेस में?
देखिए, एक तो मैं मानता हूं कि राहुल जी को हिंदुस्तान को समझने का मौका मिल रहा है। जैसा हमारे जैसे राजनीतिक कार्यकर्ताओं ने 50 साल की अपनी जिंदगी खपाई, उसके बाद जिन समस्याओं को हम फिर कभी कॉम्प्रोमाइज नहीं करते, हम बीजेपी के साथ रहे 45 साल तक, लेकिन समान आचार संहिता, यूनिफॉर्म सिविल कोड, कश्मीर का सवाल हमने ना अटल जी के सामने छोड़ा ना मोदी जी के सामने। जब आर्टिकल 370 पार्लियामेंट में आया, हमारी पार्टी ने मित्र पार्टी होने के साथ नाते वॉकआउट किया। कुछ सवाल ऐसे हैं उस पर कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करना चाहिए। और मुझे प्रसन्नता है कि कुछ तीखे तीखे से राहुल जी मुझे कई अवसरों पर दिखाई देते, मैं उसकी इस बात के लिए प्रशंसा भी करना चाहता हूं। धर्मनिरपेक्षता का सवाल है तो भाई अटल जी से बड़ा धर्मनिरपेक्ष कौन था?
तो आपको लग रहा है कुछ सफाई होती दिख रही है इस मामले में, जो असमंजस के बादल हैं वो जाते दिख रहे हैं। लेकिन कीर्ति भाई।